मैं नर्गिस खातुम पूत्री अबदिन अंसारी ग्राम पोष्ट इंदुकुर जीला देवरिया की निवासी हूँ मेरे हस्बेंड हरकेस यादो जी पूत्र रामचंद्र यादो जी ग्राम पोष्ट इंदुकुर जीला देवरिया की निवासी है हम दोनों लोग भाग के साधी कर चुके हैं, यह मेरे साथ कोई जोर जबर जस्ती नहीं किया है, हम खुछ से अपने मर्जी से इनके साथ भाग के आई हूँ और साधी कर ली हूँ थाना अध्याच महोदय से निवेदन करते हैं कि मेरे हस्बेंड के फैमिली के ऊपर कोई भी टौचर ना किया जाए, जो बेकुसूर हैं, उनको भी कोई टौचर ना किया जाए, हम लोग भाग के साधी किया हैं, अपने मर्जी के मुताबी किया हैं, किसी का इसमें कोई हाथ हम लोग खुद से अपने मन से, अपने राजी मंदी से साधी कर लियें, ठाना अध्याच महोदय जी से मैं ये कहना चारे हूँ कि हम लोग बालिक हो चुके हैं, मेरी एज बाई साल है, इनकी एज 21 साल है, हम लोग खुद से अपने मर्जी से साधी कर चुके हैं, कर सकते हैं कर चुके भी है थाना अध्याच महोदे जी से यही कहना है कि हम अपने मर्जी से इनके साथ आएं यह हमको कोई जोर जबरजस्ति करके नहीं लेकि आएं मेरे हजबेंड के उपर जो भी आरोप लगाया जा रहा है सोने का पैसे का या कुछ भी अदर कोई भी चीज को लगाया जा रहा है यह सारा कुछ जूट है मैं थाना अध्याच महादेजी से यह बोलना चारी हूँ कि हम लोग की रिलेशन सिफ साथ साल हो चुका था अब हम लोग अपने घर पे नहीं राय पा रहे थे हैं और मैं इस इन के कोई जोर्ज बरजास्ती से नहीं आई हूँ अपने मन से अपने राजि मंदी से आई यह मेरे साथ कोई जोर्ज बरजास्ती नहीं किया है हम अपने मन से आया हैं और थाना ध्याच महोदे जी से यही निवेदन है कि मेरे हजबेंट के फैमली को कोई टोचर ना किया जाया दर में कोई भी दूसरे जो बेधुना है उनको कोई भी टोचर ना किया